हलो दोस्तो, वेलकम टू अंटोल इंडिया आज हम बात करेंगे मनी डी मॉनेटाइजेशन या फिर वी मुद्री करण मतलब कि किसी भी मुद्रा को बंद करके बदलना तो चलिए, आज जानते हैं इंडिया नितिहास के तीन महत्वपूर्ण मनी डी मॉनेटाइजेशन या वे मुद्री करण के निर्णाई जो की सरकार द्वारा लिये गया है इंडिया नितिहास में अब तक तीन बार मनी डी मॉनेटाइजेशन या वे मुद्री करण दर्ज किया गया है उसमें से एक है 1946 1978 और 2016 तो चलिए शुरू करते हैं 1946 से ये वो साल था तब इंडिया आजाद नहीं हुआ था और एक बिटिश टेरिटरी था और इसी साल बिटिश गवर्मेंट ने पांच सो, एक हजार, दस हजार राशी के सारे नोटों को बन कर दिया इस अचानक लिए गए हुए डिशिजन से जो नोटों की सही कीमत थी उसमें 60 से 70 फीसदी तक का नुकसान हुआ था मतलब कि अगर आपके पास 500 हजार या 10,000 की नोटे हैं तो आपको उसके बदले में, मतलब उसके एक्सचेंज पे आपको वो पूरे पैसे नहीं मिलेंगे इस अचानक उठाए हुए कदम से लोगों में ये अफ़ा भी चली कि गवर्मेंट सौ के नोट को भी बंद करने वाली है लेकिन ऐसा हुआ नहीं इस फैसले के बाद 1954 में जब इंडिया एक आजाद मुल्क था इंडियन गवर्मेंट ने एक हजार, पाँच हजार और दस हजार की राशी की नोटों को फिर से शुरू कर दिया 1978 इस बार देश के प्रधान मंतरी मुरारजिश देशाई ने काले धन को रोकने के लिए 1954 में शुरू की हुई एक हजार, पाँच हजार, दस हजार की राशी की नोटों को रद कर दिया और देश के नागरीकों को एक हपते का समय दिया राशी को बदलने या जमा करने के लिए हाला कि यह वो वक्त था जब मिडल फ्लास या आम आदमी के पास एक हजार पान्से जार या दस हजार की राशी के नोट को रद कर दिया और जनता को वह उन नोटों को बदलने का या फिर किसी भी बैंक या पोस्ट ओफिस में जमा करने का आदेश दिया आज मद्यरात्री यानी 8 नवंबर 2016 की रात्री को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपए और 1000 रुपए के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे तो आपके पास 500 या 1000 की राशी की नोट होना आवश्यक है इसी वज़े से ये पिछले दोनों डी मोनेटाइजेशन से जादा कठिन और सरहान ही बतलाओ है थैंक्यू दोस्तो अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर शेयर और सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे अंडोल्ड इंडिया के एक नए एपिसोड में